नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel hashtag agri by Chandan. दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Zero Budget Natural Farming. यह भी हाल ही में चर्चा में था, जो 16 दिसंबर को national conclave on natural farming का आयोजन जो है आपका गुजरात में किया गया था। जो हमारे मोदी जी, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, उन्होंने नेचुरल फार्मिंग का जिक्र किया था, तो इसलिए चर्चा के विषय है। तो जो Zero Budget होता क्या है कि उत्पादन लागत को, Zero Budget जो है उत्पादन लागत को शून्य करना, और Natural Farming का मतलब होता है आपका प्राकृतिक खेती करना, जिसमें किसी भी प्रकार का केमिकल का और फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर का यूज नहीं करना। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे एक रिक्वेस्ट है आपसे, यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ये एग्जाम में आने वाले हैं, किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं यहाँ से, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो आपका Zero Budget प्राकृतिक खेती एक प्रकार की जो है रासायनिक मुक्त खेती है, जहाँ पौधों को उगाने और कटाई की कुल लागत शून्य हो जाती है। किसानों द्वारा किए गए लागत को इंटरक्रॉपिंग के माध्यम से वसूल किया जाता है। जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीता सीतारमण ने 2019 के बजट भाषण में जो है किसानों की आय दुगनी करने के लिए जो है Zero Budget Natural Farming का जिक्र किया था। बात करें तो इसकी शुरुआत किसने की थी, तो जो हमारे सुभाष पालेकर जो हैं, ये एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हैं, जिन्हें पद्मश्री अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया था। इनको जो है Zero Budget Natural Farming का जो जनक कहा जाता है। इन्होंने इसे 1990 के दशक के मध्य में हरित क्रांति के तरीकों के विकल्प के, के रूप में विकसित किया। शून्य बजट फार्मिंग खेती के समर्थन में सुभाष पालेकर द्वारा रखे गए कुछ बिंदु जो इम्पोर्टेंट बिंदु काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप देख सकते हैं जो पहला बिंदु है आपका, लाखों किसान विभिन्न कृषि जलवायु क्षेत्रों और मिट्टी प्रकार में Zero Budget Natural Farming की तकनीक का उपयोग कर रहे हैं। एक पौधा उगाने के लिए जो कुछ भी आवश्यक है वह प्रकृति में मौजूद है। आप जो भी जंगल फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पे वहाँ पे कोई मानव नहीं रहते, वहाँ पे बिना किसी फर्टिलाइजर या केमिकल के जो वहाँ के पौधे काफ़ी अच्छे ग्रो की करते हैं और उसमें किसी भी प्रकार जो है न्यूट्रिएंट की डिफिशियंसी नहीं पाई जाती है। अगला पॉइंट जो है आपका, एक पौधे को उगाने के लिए किसी रसायन की आवश्यकता नहीं होती है। एग्जाम्पल आपका हो गया केचुए के मलमूत्र में मिट्टी से जो है 7 गुना अधिक जो है नाइट्रोजन होता है।
अगला पॉइंट है आपका, बड़ी संख्या में जो है छोटे किसान इस तकनीक का जो है उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि वे Zero Budget Natural Farming को एक ऐसे उपकरण के रूप में जो है देखते हैं जो उन्हें कर्ज और चूक से मुक्त कर सकता है। अगला प्रश्न पॉइंट है आपका, यह खेती को लाभदायक और टिकाऊ बनाता है। आपके सस्टेनेबल एग्रीकल्चर लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी फंस सकते हैं आपका जो है Zero Budget Natural Farming जो है चार पिलर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीवामृत, बीजामृत, अच्छाना जिसे मल्चिंग भी कहते हैं, आपका वापसा होती है। ये जो जीवामृत होती है ये आपका जो है ये मिक्सचर है आपका, फ्रेश देसी काउ डंग का मिक्सचर है आपका, और काउ यूरिन का, जैगरी हो गया, गुड़ का आपका, pulse flour, water and soil का जो है मिक्सचर है। तो इसका यूज क्या होता है जीवामृत का? जीवामृत जो होते हैं ये मिट्टी में पोषक तत्वों को जोड़ने और मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की गतिविधियों को उत्प्रेरित करने में मदद करते हैं। ये आपके जो जीवामृत होते हैं आपका कैटालिटिक का काम करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। और जीवामृत काम कैसे करता है जो है, तो ये आपका जो है सॉरी जो इसका यूज करते हैं, लगभग 200 लीटर जीवामृत का यूज जो है आपका प्रति एकड़ जो है एरिया के लिए यूज किया जाता है। पालकर के अनुसार जो है जो भारतीय नस्ल की गाय है वो एक गाय जो है सफिशियंट है आपकी 30 एकड़ ज़मीन के लिए। और दूसरा पॉइंट है आपका बीजामृत, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये बीजामृत जो है आपका सीड ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। बीज का अर्थ जो है सॉरी, और जबकि नीम के पत्ते और लुगदी, तंबाकू, हरी मिर्च एक अन्य मिश्रण का उपयोग जो है आपका कीटनाशक के रूप में भी किया जाता है। आच्छादना का अर्थ होता है आपका मल्चिंग से होते हैं। जितने भी आपके खरपतवार हैं आपके, जितने भी आपकी वेस्ट मटेरियल है प्लांट के, उसका यूज आपका मल्चिंग नहीं करता है, जो आपकी सॉइल इरोजन को कंट्रोल करे और आपका सॉइल मॉइस्चर को कंजर्व करे। और चौथा पॉइंट आपका वापासा जो है, ये एक ऐसी स्थिति है जहाँ पे मिट्टी में एयर मॉलिक्यूल्स और वाटर मॉलिक्यूल्स दोनों की उपस्थिति होती है। वापसा जो होते हैं सिंचाई आवश्यकताओं को कम करने में मदद करता है। अगला पॉइंट आपका जो है कि इसका यूज क्या है, तो इस प्रकार की खेती में जो है कम से कम लागत के अलावा Zero Budget Natural Farming को भी बढ़ावा देती हैं। इसमें क्या होता है कि जो मिट्टी के सॉइल इरिगेशन वो भी अच्छा रहता है, इसमें कम मतलब पानी की ज़रूरत पड़ती है और इंटरक्रॉपिंग होती है उसकी। बर्न्स हो गए आपका, और सॉइल टॉप मल्चिंग जो है के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपकी जो है सघन सिंचाई और गहरी जुताई को जो है बढ़ावा नहीं देता है Zero Budget Farming जो होता है।
दिन के दिन जो आपका यूज हो रहे हैं केमिकल फर्टिलाइज़र, तो उसको कम करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो है फ़ार्मिंग है। अगला प्रश्न आपका जो है, प्रश्न क्या आपको देख सकते हैं, क्या वर्मी कंपोस्ट का यूज करते हैं zero budget farm natural farming में? तो नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि जो वर्मी कंपोस्टिंग है आपका, ये आपका जैविक अपशिष्ट रूपांतरण को बढ़ावा करने, बढ़ाने के लिए साधन के रूप में केचुए का जो है यूज किया जाता है। और ये जो है Zero Budget Natural Farming को जो है सपोर्ट नहीं करता है। पालकर के अनुसार जो है वर्मी कंपोस्टिंग में उपयोग किए जाने वाले यूरोपियन रेड विगलर सबसे आम खाद केचुआ जो होती हैं, जहरीली धातु को अवशोषित अवशोषित करते हैं और मिट्टी को जो जहर देते हैं। इसलिए जो है वर्मी कंपोस्ट का यूज नहीं करते हैं Zero Budget Natural Farming में। अगला पॉइंट है आपका 2024 तक जो है हंड्रेड प्रतिशत जो है प्राकृतिक खेती का अभ्यास करने वाला पहला राज्य बनने की योजना बनाने वाला भारत का पहला राज्य जो है आपका ये आंध्र प्रदेश होगा 2024 तक। अगला पॉइंट है आपका जो है इसकी कुछ जो है आलोचना जो है क्रिटिसिज्म है आपका Zero Budget Natural Farming की। तो ये जो है वैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग जो है ये अच्छी जो है ये सॉरी Zero Budget प्राकृतिक खेती की अवधारणा वैज्ञानिक समुदाय द्वारा जो है अच्छी तरह से स्वीकृत नहीं है। राष्ट्रीय कृषि विज्ञान एकेडमी के वैज्ञानिकों ने उल्लेख किया है कि Bharat zero budget natural farming पर भरोसा नहीं कर सकता है, क्योंकि Zero Budget खेती में इस्तेमाल की जाने वाली तकनीकों का कोई वैज्ञानिक सत्यापन नहीं है। जैसा कि नाम से पता चलता है कि खेती की विधि न्यूनतम इनपुट लागत वहन करती है। वर्तमान में उपयोग की जाने वाली गायों की तुलना में स्थानीय गाय की जो है नस्ल का रखरखाव जो है मुश्किल है। और बात करें आपके जो है Zero Budget Natural Farming द्वारा लगाए गए फसलों के जैविक प्रमाणीकरण में जो है एक और बाधा का सामना करना पड़ता है और इससे उत्पादों को जैविक ब्रांडों को बेचने में कठिनाई हो सकती है। यदि कंक्लूज़न की बात करें तो जो मरुस्थलीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कोप चौदह कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी को संबोधित करते हुए भारतीय पीएम ने वैश्विक समुदाय से कहा कि भारत Zero Budget प्राकृतिक खेती पर ध्यान केंद्रित कर रहा है।
Zero budget natural farming को 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने के लिए बजट 2019 में भी हाईलाइट किया गया था। हालांकि राष्ट्रीय कृषि वैज्ञानिक विज्ञान अकादमी ने वैज्ञानिकों ने सुझाव दिया कि सरकार को Zero Budget Natural Farming को बढ़ावा देने की कोई आवश्यकता नहीं है जब तक कि उचित वैज्ञानिक सत्यापन न हो सके। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.